हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ममता और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं चुकंदर से बनी हुई ये पूड़ियाँ। कितनी कलरफुल एकदम बढ़िया वाली पूड़ियाँ बनाई आज हमने। आप देख भी सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है देखने में और खाने में तो एकदम लाजवाब है भी है ही ये। किसी भी सब्ज़ी से खाइए, जो आपकी पसंद की सब्ज़ी है उससे आप खाइए, एकदम लाजवाब टेस्टी हमारी पूड़ियाँ बन के तैयार हुई हैं। प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगती है लाइक करें और ज़्यादा अच्छी लगती है तो शेयर करना भी ना भूलें। तो फिर चलिए देर किस बात की, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने ले लिया ये एक चुकंदर, इसको बीट रूट भी कहते हैं। और इसको सबसे पहले हम, पहले मैंने अच्छे पानी से इसको धो लिया था और अब हम इसके दोनों साइड काट लेंगे और इसके छिलके उतार लेंगे पहले। इसमें इतना बढ़िया कलर होता है कि देखिए एकदम हाथ भी लाल हो जाते हैं, क्योंकि कहते हैं ना चुकंदर खाने से खून बढ़ता है। तो आपको इसे किसी भी फॉर्म में खाइए, पर आप इसको खाइए ज़रूर, चाहे आप इसके सैलेड खाइए, चाहे इसकी सब्ज़ी खाइए। इसकी सब्ज़ी भी बहुत अच्छी बनती है, तो जो आपका मन करे आप उससे खा सकते हैं, पर खाना हमें ज़रूर चाहिए। तो अब हम कट कर लेंगे इसके छोटे छोटे पीसेस में और इसको कट करने के बाद में हमें इसको पीसना है, क्योंकि हम मिलाएंगे इसको बाद में आटे में। तो यहाँ पे मैंने ये कट कर लिया। अब ये एक मिक्सी जार ले लूँगी मैं, इसमें मैंने डाल दी सारी और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसको पहले अच्छे से पीस लेंगे। और यहाँ पे मैंने ये इसको पीस लिया है और ये देखिए यहाँ पे मैंने ले लिया ये आटा, ये मैंने गेहूँ का आटा लिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूँगी और थोड़ा सा डाल दूँगी मैं इसमें ये अजवाइन। अजवाइन हमारे पेट के लिए बहुत अच्छी होती है, जब भी आप पूड़ी बनाएं तो उसमें अजवाइन ज़रूर डालें। और यहाँ पे मैंने दो चम्मच डाल दिया इसमें तेल और इन सब चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिला लेंगे। और जो हमने वो अपना चुकंदर पीस के रखा था उसको इसमें हम डाल देंगे। पहले इसमें सारा डाल देंगे, फिर देखेंगे कि हमें इसमें कितना पानी डालना है। तो पहले हम सारा ये अपना ये बीटरूट डाल के इसमें अच्छे से आटे में मिला लेना है और उसके बाद में जितना पानी होगा उस हिसाब से इसमें पानी डाल के हम अपना एक बढ़िया सा जैसे पूड़ी के लिए आटा लगाते हैं बिल्कुल इस तरह से हम आटा लगाएंगे। पूड़ी का आटा ना तो ज़्यादा टाइट होता है और ना ज़्यादा पतला होता है, एकदम सुपर सॉफ्ट जो आटा होता है वो हम पूड़ी के लिए लगाते हैं। और ये देखिए हमारा आटा लग के एकदम बिल्कुल तैयार है, कितना बढ़िया इसका कलर लग रहा है। तो ये देखिए आटा मैंने एकदम तैयार कर लिया। अब हम इसको ढक के रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए। ढक के रखने के बाद में हमारा आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। और यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुका है। ये देखिए हमारा आटा अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसमें से तोड़ लेंगे छोटी छोटी ये लोइयाँ। मैं इसमें एक बड़ी सी लोई तोड़ रही हूँ क्योंकि आज मैं एक साइज़ की बिल्कुल एकदम पूड़ियाँ बनाऊंगी। तो मैं दोनों तरीक़ों से आपको बनाना बताऊंगी पूड़ियाँ कि छोटे साइज़ की कैसे बनती है और बड़े साइज़ की कैसे बनती हैं। तो यहाँ पे मैंने बड़ी सी एक लोई बना ली है। यहाँ पे ले लिया मैंने ये चकला और चकले पे थोड़ा सा हम आटा लगाएंगे। लोई पे हम थोड़ा सा आटा लगाएंगे, उसके बाद में इसको हम चकले से अच्छे से पहले बेल लेंगे बेलन से।
ज़्यादा पतला हमें इसको नहीं करना है, बस बिल्कुल एकदम थोड़ा सा थिक सा हम रखेंगे इसके, क्योंकि ज़्यादा पतली अगर हम लोइया ये पूड़ियाँ बेलते हैं तो फिर हमारी वो पूड़ियाँ फूलती नहीं है तेल में जाके। इस बात का आपका ध्यान रखना है कि हल्की सी, ज़्यादा मोटी नहीं, बहुत हल्की सी मोटी हम इसको रखेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें ये पूड़ियाँ बनानी है। अब मैं यहाँ पे एक ले लूँगी गिलास और गिलास से मैं इसको काटूँगी। इससे क्या होगा, बिल्कुल एक साइज़ की और एकदम बढ़िया से हमारी पूड़ियाँ बन के तैयार होंगी ये। और इस तरह से हम इसे काट लेंगे। यहाँ पर मैंने गिलास लिया, आप चाहे किसी कटोरी से भी काट सकते हैं। और जो ये एक्स्ट्रा आटा है इसको हम निकाल देंगे। और इस तरह से यहाँ पे मैंने ये सारी पूड़ियाँ अपनी बना के तैयार कर ली हैं। और यहाँ पे मैं निकाल दूँगी इनको एक प्लेट में। और इस तरह से ही हम और थोड़ी सी पूड़ियाँ एक साथ बना के रख लेंगे। एक साथ पूड़ियाँ बना के रखने में क्या होता है कि जब हम इनको तलेंगे तो एकदम झटपट बन के ये तैयार हो जाती हैं। और यहाँ पे मैंने रख दिया ये तेल गर्म होने के लिए, क्योंकि मैंने यहाँ सारी पूड़ियाँ एक साथ बना ली। तो तेल भी हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। अब हम अपनी पूड़ियाँ इसमें तल लेंगे। तो सबसे पहले मैं डाल दूँगी इसमें एक पूड़ी। तेल ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि ठंडे में भी हमारी पूड़ियाँ फूल के नहीं आती हैं और ज़्यादा तेज़ होने में एकदम वो काली हो जाती है। तो इस बात का आप ध्यान रखें। और एक साथ में एक से दो पूड़ियाँ हम इसमें डाल सकते हैं, जितना हमारा तेल उस हिसाब से हम इसमें पूड़ियाँ डाल लें। और ये देखिए कितना बढ़िया कलर हमारा इन पूड़ियों का आया, कितनी बढ़िया लग रही हैं देखने में। जो भी आपके मन की सब्जी उससे आप खाइए, एकदम लाजवाब टेस्टी हमारी ये पूड़ियाँ बन के तैयार होंगी। और हमने ये गिलास से काटी है तो बिल्कुल एक साइज़ जैसी हमारी ये पूड़ियाँ बनेगी और आप देख भी सकते हैं कितनी लाजवाब लग रही हैं। तो आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि एकदम बढ़िया हमारी ये पूड़ियाँ है। जब भी कोई आपके घर पे गेस्ट आए तो आप उन्हें बनाकर खिलाएं, एकदम अलग एकदम कलरफुल हमारी पूड़ियाँ बन के तैयार होंगी। और हम इनको अब निकाल लेंगे, अच्छे से सीख चुकी हैं ये। और इस तरह से ये हम सारी बची हुई अपनी पूड़ियाँ भी बना लेंगे। और ये देखिए इस तरह से मैंने एक साथ में सारी डाल दी हैं ये। तो आप ज़रूर ट्राई करें, एकदम लाजवाब एकदम बढ़िया अलग सी एकदम है ये पूड़ियाँ। और खाने में भी इनका एकदम स्वाद आता है, जो बीट रूट होता है वो हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। तो आप ज़रूर बनाएं, अपने बच्चों को ज़रूर खिलाएं। और वीडियो अगर आपको मेरी बनी हुई अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। मैंने वहाँ पे ग्लास से काट के आपको दिखाया था, तो अब मैं आपको बिल्कुल इस तरह से एक छोटी सी हम लोई ले लेंगे और उसको इस तरह से बेल के दिखा रहे हैं। इस तरह से हम बेल के भी पूड़ियाँ बना सकते हैं। अगर आपको बेलना ज़्यादा एकदम गोल नहीं आता है तो आप गिलास से काट के भी बना सकते हैं, जैसा आपका मन करे इस तरह से आप कर सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से मैंने सारी ये भी पूड़ियाँ बेल ली हैं और इनको भी एक बार मैं तल के दिखा दूँगी। दोनों ही तरीक़ों से एकदम आसान पूड़ियाँ बन के हमारी तैयार होंगी। तो जिस तरह से भी आपको ज़्यादा आसानी लगे उस तरह से आप बना सकते हैं।
और एकदम फूल के आती है हमारी पूड़ियाँ, क्योंकि जब पूड़ी का आटा एकदम बढ़िया से लगता है तो पूड़ियाँ एकदम फूल के आती हैं। जब पूड़ी के आटे को हम थोड़ा सा पतला करके उसमें बाद में आटा लगाते हैं तो उससे हमारी पूड़ियाँ नहीं फूलती हैं। तो आटा लगाते हुए आपको ध्यान रखना है कि एकदम से पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके पानी हम डालेंगे तभी हमारा आटा अच्छा लगेगा। और ये देखिए मैंने सारी पूड़ियाँ एकदम बना ली हैं। कितनी लाजवाब, कितनी कलरफुल हमारी पूड़ियाँ बन के तैयार हुई हैं। तो आप ज़रूर ट्राई करें और आपने कैसे बनाई मुझे ज़रूर बताएँ, क्योंकि आपका फीडबैक, आपके कमेंट्स हमारे लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें। अब मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप इंजॉय करें एकदम हेल्दी, एकदम कलरफुल, एकदम लाजवाब पूड़ियाँ। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।